आज के इस शॉर्ट वीडियो में आपको हम दो फंक्शन के बारे में बताने जा रहे हैं। पहला फंक्शन है getchar और दूसरा फंक्शन है putchar। ये दोनों फंक्शन का यूज़ काफ़ी प्रोग्राम में किया जाता है और काफ़ी इफेक्टिव जब आप प्रोग्राम बनाना चाहते हैं तो ये दोनों फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों फंक्शन में सबसे पहले देखते हैं getchar का डेफिनेशन क्या है। It is use to input a single character, यानी अगर कभी हमको प्रोग्राम में कोई सिंगल कैरेक्टर हम चाहते हैं इनपुट लेना तो फिर हम वहाँ पे getchar का यूज़ करेंगे। बहुत ही सिंपल इसके सिंटैक्स भी आप देखें, x equal to get char, यानी यूज़र जो भी डालेगा तो एक्स में स्टोर हो जाएगा using this function get char. तो getchar में जैसे इस ब्रैकेट के अंदर कोई पैरामीटर नहीं जाएगा तो ये हो गया आपका getchar का डेफिनेशन एंड सिंटैक्स। अभी इसकी प्रैक्टिकल करके आपको हम अच्छे से दिखाएंगे ताकि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाए। दूसरा आप देखें putchar. What is putchar? It is also a function which is used to print a single character, यानी ये भी एक फंक्शन है जो सिंगल कैरेक्टर को प्रिंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके सिंटैक्स क्या है, putchar लिखेंगे और ब्रैकेट के अंदर पैरामीटर डाल देंगे, जो जिसमें आएगा वैल्यू उसको हम यहाँ प्रिंट कर देंगे, ठीक है। तो बहुत शॉर्ट में डेफिनेशन है ये और फंक्शन बहुत छोटा है। तो चलिए अब इसको हम प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं कैसे ये रन करता है। अभी हम आ गए हैं टर्बो सी के एडिटर में। यहाँ पे मेन के बाद सबसे पहले हम एक वेरिएबल ले लेते हैं कैरेक्टर टाइप का। मान लें कैरेक्टर में एक्स ले लिया हमने। उसके बाद हम यहाँ पे क्लियर स्क्रीन कर देते हैं, C L R S C R, और यहाँ पे क्लियर स्क्रीन हो गया। उसके बाद हम एक मैसेज प्रिंट करना चाहते हैं, print F enter a character, enter a character, ठीक है। आ, तो यहाँ पे टैब लगा देते हैं और यहाँ पे एक मैसेज प्रिंट होगा। मैसेज जैसे प्रिंट होगा तो यूज़र डालेगा कैरेक्टर, तो कैरेक्टर हमको चाहिए एक्स में चाहिए यूजिंग this function. तो देखिए इस फंक्शन को यूज़ करना कितना आसान है, सिंपल आप लगा दिए, फंक्शन यूज़ हो गया। अब चाहते हैं आप उसको प्रिंट करना, लेकिन उसके पहले कि हम मैसेज को प्रिंट करना आ, कर देते हैं ताकि वो थोड़ा इफेक्टिव दिखे, मीनिंगफुल दिखे। कैरेक्टर is, यहाँ पे हम यहाँ तक लिखें और स्लैश टी दे दिए, इसको बंद कर दिए, ठीक है, सेमीकोलन से। अब जो कैरेक्टर आया getchar से, जो कैरेक्टर हम लिए उसको putchar के थ्रू हम इसको प्रिंट कर देते हैं। Put char bracket open x डाल दिए। एक्स क्यों डालें? क्योंकि जो भी यूज़र डालेगा वो एक्स में ही आएगा। तो यहाँ पे ये काम ख़त्म, कोडिंग हमारी कंप्लीट। कितना लाइन का हुआ कोडिंग? हार्डली जो हमारा लॉजिक है बस यही इसमें है, एक फंक्शन getchar का यूज़ किया, एक putchar का यूज़ किया। अब इसको हम कंपाइल करके रन करते हैं, देखते हैं। तो इसमें कोई भी एरर नहीं है। मैसेज जो है यहाँ पे आए एंटर ए कैरेक्टर। अब आप डालते हैं मान लें वाई, तो यहाँ पे क्या मैसेज आया, कैरेक्टर is Y, यानी हमने जो डाला इस कैरेक्टर getchar के माध्यम से, वही कैरेक्टर यहाँ putchar के माध्यम से प्रिंट हो गया। वंस अगेन आप देखते देखें रन करके, अब डालते हैं यहाँ पे ए, तो यहाँ पे आ गया ए। अभी देखें, अभी आपको लग रहा है कि ये क्या है, बस सिंगल कैरेक्टर डाल रहे हैं तो ये हो, ये तो स्कैनएफ से भी पॉसिबल था। लेकिन आप जब बहुत ज़्यादा इफेक्टिव प्रोग्राम बनाएंगे लंबा प्रोग्राम बनाएंगे तो वहाँ पे डेफिनेटली getchar का यूज़ होगा, जहाँ पे आपको सिंगल कैरेक्टर चाहिए और सिंगल कैरेक्टर को प्रिंट करने की भी जब ज़रूरत पड़ेगी तो आप putchar का ही यूज़ करेंगे। और दोनों फंक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और प्रोग्रामिंग में इसको यूज़ किया जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you very much.